तो बच्चों कैसे हैं आप सब, बहुत बहुत स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में। आज का ये वीडियो class 9th के बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा खास होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं बच्चों class 9th का जो आपका साइंस का सब्जेक्ट है, हिंदी में बोले तो जो आपका विज्ञान विषय है, इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं, जो कल आपका mid term exam होने वाला है ना, यानी कि 5 अक्टूबर, जी हाँ बच्चों 5 अक्टूबर 2024 को जो आपका मिड टर्म का पेपर होने वाला है, उस एग्ज़ाम के लिए ये क्वेश्चंस आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाले हैं बच्चों। यकीन मानिए मैंने पिछले 10 साल के पेपर्स को एनालाइज किया है और ये जो क्वेश्चंस मैं आपको बताने वाला हूँ, यही क्वेश्चंस बार-बार रिपीट होकर के आ रखे हैं एग्जाम्स के अंदर, ठीक है। मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चंस है जिनको मैं आपको हिंदी में भी करवाऊंगा और इंग्लिश मीडियम में भी करवाऊंगा, तो दोनों ही मीडियम के बच्चे वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा और बिना स्किप किए देखिएगा, क्योंकि बहुत लिमिटेड क्वेश्चंस मैं आपसे यहाँ पर आज डिस्कस करने वाला हूँ, ठीक है। और हो सकता है कि इसमें से सारे ही क्वेश्चंस आपके पेपर में आ जाए, इस बात की भी बहुत ज़्यादा संभावना है बच्चों, ठीक है। तो बिना स्किप किए देखिएगा। और हम इतनी जो मेहनत आपके लिए कर रहे हैं, अगर आप उसको थोड़ा सा और अप्रिशिएट करना चाहते हैं, थोड़ा सा हमें भी मोटिवेट करना चाहते हैं, तो इस वीडियो को एक प्यारा सा लाइक ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। यहाँ पर मैं लाइक का टारगेट रखता हूँ केवल और केवल ट्रिपल फाइव लाइक्स का, यानी 555 लाइक्स का मैं टारगेट रखता हूं। मुझे पक्का भरोसा है कि आप सभी बच्चे इस लाइक के टारगेट को कंप्लीट कर देंगे, ठीक है। चाहे आप मॉर्निंग शिफ्ट के हो या इवनिंग शिफ्ट के हो, दोनों ही यहाँ पर शिफ्ट के बच्चों के लिए और दोनों ही मीडियम के बच्चों के लिए ये वीडियो फायदेमंद होने वाला है, ठीक है। तो आप दोनों ही शिफ्ट के बच्चे वीडियो पूरा जरूर देखिएगा और ये लाइक का टारगेट भी यहाँ पर कंप्लीट कर दीजिएगा, ठीक है बच्चों। चलिए हम यहाँ पर क्वेश्चंस को देखते हैं। क्वेश्चंस को देखने से पहले एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, कोई भी आपका क्वेरी क्वेश्चन डाउट रहता है जो आप डायरेक्टली मुझसे पूछना चाहते हैं, तो ये मेरा इंस्टाग्राम आईडी है जय झा जीरो सेवन करके आप मुझे यहाँ पर फॉलो कर सकते हैं। और आप अगर अभी तक तो हमारे टेलीग्राम चैनल में ज्वाइन नहीं हुए तो वहाँ पर ज़रूर ज्वाइन हो जाइए। फ्री में पीडीएफ, नोट्स और भी बहुत तरह की चीज़ें हम आपको वहाँ पर प्रोवाइड करवाते रहते हैं। और अभी भी मैं आपको वहाँ पर एक दो पीडीएफ सेंड करने वाला हूँ, ठीक है। वीडियो के लास्ट में बताऊंगा मैं आपको या वीडियो के बीच में कहीं पर कि कौन-कौन से पीडीएफ कल के पेपर को लेकर के मैं सेंड करने वाला हूँ, ठीक है। तो टेलीग्राम चैनल में ज्वाइन हो जाइए। ज्वाइन होने के लिए सिंपली टेलीग्राम पर जाकर के सर्च कर लीजिएगा लर्निंग किंग नाइन्थ, आपको हमारा चैनल देखने को मिल जाएगा, जिसमें बहुत सारे बच्चे ज्वाइन हो चुके हैं। आप भी ज्वाइन हो जाइए और जो भी चीज़ें हम भेजते हैं उसका लाभ उठाइए, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं और एक एक करके क्वेश्चंस को देखते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए बच्चों, यहाँ पर क्या पूछ रहा है हमसे कि भंडार की प्रक्रिया में कौन से कारक अनाज की हानि के लिए उत्तरदायी है, ठीक है। Which factors are responsible for grain loss during storage process, ठीक है। जब हम यहाँ पर भंडारण करते हैं कोई भी अनाज का, जैसे मान लीजिए कि हमारे पास यहाँ पर चावल है, ठीक है। चावल को हम क्या करेंगे, बड़े बड़े कंटेनर्स के अंदर यहाँ पर स्टोर करेंगे। जैसे अगर आपने गवर्नमेंट के द्वारा दी जाने वाली फ्री राशन ली होगी, जिसमें जहाँ तक है आप में से बहुत सारे बच्चे फ्री में जो सरकार की तरफ से राशन मिलता है वो लेते होंगे, ठीक है। तो आपको ये पता होना चाहिए कि जो वो राशन आता है वो सरकार के बड़े-बड़े यहाँ पर भंडारण फैसिलिटीज़ से आता है, स्टोरेज की जो जगह होती है वहाँ से आता है, जहाँ पर बहुत बड़े अमाउंट में यानी कि हज़ार किलो, दस हज़ार किलो ऐसे अनाज जो है वहाँ पर स्टोर करके रखा जाता है, ठीक है। तो जब स्टोर करके रखा जाता है तो वहाँ पर कुछ अनाज की हानि भी होती है, ठीक है। और वो हानि क्यों होती है उसके बारे में आपको बताना है। तो देखिए इस तरह से आंसर आप लिखेंगे कि भंडारण में अनाज की हानि के लिए उत्तरदायी कारक। पहला कारक है जैविक कारक, जिसके अंदर डायरेक्टली अनाज में क्या होता है, कीड़े लग जाते हैं, जैसे आपका चूहा आ गया, टिड्डा आ गया, है कि नहीं, अनाज को सीधे नुकसान ही पहुंचाते हैं। जबकि जीवाणु और फफूंद सड़न और रोग का कारण बनते हैं, ठीक है। कई बारी उसमें फफूंदी वगैरह जो होती है ना, फफूंद वगैरह सफ़ेद सफ़ेद सा होता है वो लग जाता है, ठीक है, जीवाणु लग जाता है, जिस कारण से हम अनाज में यहाँ पर हानि देखने को मिलती है। पक्षी भी अनाज को खा सकते हैं, इनके अलावा कीड़े और मच्छर भी हानिकारक होते हैं, ठीक है, अनाज के लिए। तो ये हो गया जैविक कारक। अगला होता है अजैविक कारक। ये क्या होता है जी, तो नमी, आर्द्रता और तापमान महत्वपूर्ण है। उच्च नमी और तापमान फफूंद और कीटों की वृद्धि को बढ़ावा देते हैं, जिससे अनाज की गुणवत्ता और संरचना प्रभावित होती है। उचित भंडारण तकनीक इन कारणों को नियंत्रित करने में मदद करती है, ठीक है। तो इस तरह से आप यहाँ पर जैविक और अजैविक कारक बता सकते हैं, जिस कारण से अनाज का जब भंडारण किया जाता है तो वहाँ पर जो हानि होता है उसके लिए ये कारक जो है उत्तरदायी होते हैं। क्लियर है बच्चों? आशा करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा। सेम यही क्वेश्चन इंग्लिश मीडियम में इस तरह से रहेगा, which factors are responsible responsible for grain loss during storage process, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं factors responsible for grain loss during storage, तो आपका हो जाएगा biotic factors and abiotic factors, ठीक है, जिसके अंदर आप यहाँ पर चीज़ें देख सकते हैं। यही हिंदी में आपको समझाया था, यही इंग्लिश में रहेगा आपका, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, पेपर में आने की संभावना काफ़ी ज़्यादा है इस क्वेश्चन की, कि समुद्री जल को समांगी तथा विषमांगी मिश्रण में वर्गीकृत कर सकते हैं, स्पष्ट कीजिए, ठीक है। तो समांगी और विषमांगी को लेकर के पेपर में क्वेश्चन बनने की संभावना है। तो देखिए समांगी और विषमांगी के बारे में समझिए। देखिए समांगी अर्थात सजातीय, इसमें क्या होता है, नमकीन पानी होता है। समुद्री जल का एग्जाम्पल लेकर के बताया गया है यहाँ पर, ठीक है, कि समुद्र में अगर आप देखेंगे तो नमकीन पानी होता है, उसमें होता क्या है, समुद्र के पानी में नमक प्लस पानी हमें देखने को मिलता है। समुद्र का जल नमक विशेषकर सोडियम क्लोराइड और पानी का मिश्रण होता है। इस मिश्रण में नमक पूरी तरह से घुल जाता है, ठीक है। इसमें क्या होता है, नमक पूरी तरह से यहाँ पर घुल जाता है, सॉल्यूबल हो जाता है, जिससे इसे एक सामान्य सजातीय मिश्रण माना जाता है।
सभी स्थानों पर इसकी विशेषताएं समान होती है, जैसे कि घनत्व और नमकीनता, ठीक है। तो ये आप यहाँ पर समांगी के बारे में बता देंगे, समांगी मिश्रण के बारे में, जिसके अंदर बेसिकली नमक और पानी मिल गया, इस समुद्र का एग्जाम्पल लेकर के बता दिया। अच्छा, विषमांगी मिश्रण क्या होता है, जिसे हम असजातीय भी कहते हैं। इसमें पानी होता है प्लस कीचड़ होता है प्लस सड़ने वाला जीव होते हैं, ठीक है। इनके मिलने से हमारा विषमांगी मिश्रण बनता है। अब इसके बारे में थोड़ा समझिए, जब समुद्र के जल में कीचड़, कचरा या मृत जीव जंतु शामिल होते हैं तो यह एक विषमांगी मिश्रण बनता है, ठीक है। इसमें विभिन्न घटक एक दूसरे से अलग रहते हैं और आप, आप उन्हें आसानी से देख सकते हैं, ठीक है। इसमें मिल तो जाते हैं, ठीक है, चीज़ें, लेकिन एक दूसरे से अलग भी रहते हैं, ठीक है, और उन्हें आप आसानी से देख भी सकते हैं। जैसे कीचड़ जो होता है वो पानी के ऊपर तैरता है, पूरी तरह से नहीं मिल पाता है, ठीक है। सड़ने वाले जीवों के टुकड़े स्पष्ट रूप से हमें दिखाई देते हैं। और ऊपर आपने समांगी मिश्रण में देखा कि पानी और नमक मिल जाता है तो ना हमें नमक दिखता है पानी के अंदर, दिखता है नहीं दिखता है। लेकिन इसके अंदर विषमांगी मिश्रण के अंदर जो चीज़ें होती हैं ना, जैसे कीचड़, पानी और सड़ने वाले जीव, ये सभी अलग-अलग दिखते हैं, एक तरह से मिले हुए भी होते हैं और एक तरह से मिले हुए नहीं भी होते हैं, ठीक है। आशा करता हूँ कि आपको समांगी मिश्रण और विषमांगी मिश्रण समझ में आ गया होगा, ये समुद्र के पानी को लेकर के, ठीक है। सेम यही क्वेश्चन इंग्लिश मीडियम में इस तरह से रहेगा। Sea water can be classified into homogeneous and hecto जैसो कि जेनियस करके, ठीक है, मिक्सचर एंड एक्सप्लेन। तो एक्सप्लेन आपको इस तरह से कर देना है, यह आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं बच्चों, ठीक है, एकदम ठीक है। और कल के पेपर के लिए ऑल द बेस्ट, डरना बिल्कुल भी नहीं है। बहुत सारे बच्चे मैसेज करके बोलते हैं सर मुझे डर लग रहा है इस तरह से करके, डरना बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। इससे पहले जिन बच्चों को नहीं पता है मैं बताना चाहूँगा, इससे पहले मैंने आपको सैंपल पेपर ऑलरेडी करवा रखा है, सैंपल क्वेश्चन पेपर विज्ञान का यानी कि साइंस का, ठीक है। तो अभी तक आपने नहीं देखा है तो आई बटन में लिंक दे दूंगा, उसको देख लीजिएगा, और एंड स्क्रीन में भी आपको यहाँ पर दिख जाएगा। जब ये वीडियो एंड होगा ना, वहाँ पर भी आपको शो हो जाएगा वीडियो का लिंक, तो वहाँ से भी क्लिक करके आप देख सकते हैं बच्चों, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए कि जैविक खेती एक ऐसी कृषि पद्धति है जिसके अंदर हमें क्या-क्या देखने को मिलता है, ठीक है। तो सबसे पहले समझिए जैविक खेती क्या होता है, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं ऑर्गेनिक फार्मिंग, ठीक है। ऑर्गेनिक फार्मिंग के अंदर हम लोग ये करते हैं कि खेती करने के दौरान कोई भी यहाँ पर हम लोग कीटनाशक और ये जो खाद यूरिया वगैरह होता है ना, इसका इस्तेमाल नहीं करते हैं खेत के अंदर। क्लियर है बच्चों? अब देखिए यहाँ पर जो दिया गया है इसको थोड़ा सा समझ लेते हैं बच्चों। यहाँ पर बताया गया है जिसमें रासायनिक उर्वरकों और कीटनाशकों के बजाय प्राकृतिक संसाधनों का उपयोग किया जाता है। इसका मुख्य उद्देश्य मिट्टी की गुणवत्ता को बनाए रखना और पर्यावरण की रक्षा करना और मानव स्वास्थ्य को सुरक्षित रखना होता है, ठीक है। अगर आप यहाँ पर जैविक खेती यानी ऑर्गेनिक फार्मिंग करके कोई चीज़ उगाते हैं, फॉर एग्जांपल आपने आलू उगाया, ठीक है, तो क्वांटिटी में कम उगेगा। मान लीजिए कि इस खेत में अगर हम लोग खाद वगैरह डाल करके आलू उगाएंगे तो 50 किलो उगेगा, लेकिन इसी खेत में अगर हम खाद वगैरह नहीं डालें, नॉर्मल चीज़ें डाल करके, प्राकृतिक चीज़ें डाल करके ये यहाँ पर आलू उगाए, तो यहाँ पर हो सकता है 25 किलो ही उगे, लेकिन ये जो 25 किलो आलू उगेगा इसकी क्वालिटी ए वन क्वालिटी होगी, ठीक है, मस्त होगा ये आलू, कोई भी व्यक्ति खाएगा स्वस्थ रहेगा। लेकिन ये जो 50 किलो आलू उगा इसमें दवा के यहाँ पर खाद यूरिया वगैरह डाला गया है, तो ये इंसानों के लिए भी हार्मफुल होता है और खेत की मिट्टी के लिए भी हार्मफुल होता है, ठीक है। तो ये रहा आपका जैविक खेती के बारे में कुछ बेसिक बातें। आगे देखिए जैविक खेती के बारे में बता रखा है कि जैविक खेती में निम्नलिखित प्रमुख पहलुओं पर ध्यान दिया जाता है, जैसे प्राकृतिक उर्वरक, ये क्या होता है, जैसे कि कंपोस्ट, गोबर या, का खाद और हरी खाद जो मिट्टी की उर्वरता को बढ़ाते हैं, ठीक है। मैंने देखा है, मैं गांव जब गया था ना तो वहाँ पर देखा था कि जो मेरे रिलेटिव्स थे वो जैविक खेती करते थे, ठीक है, जिसमें वो यहाँ पर जो खाद यूरिया वगैरह होता है वो सब नहीं डालते थे, केमिकल वगैरह खेत में नहीं डालते थे। वो लोग क्या करते थे कि गाय का गोबर, भैंस का गोबर, बकरी का गोबर, ये सब करते जो होता था ना वो जाकर के खेत में डाल करके यहाँ पर उसकी उर्वर क्षमता बढ़ाते थे प्राकृतिक रूप से, ठीक है। यानी उर्वर क्षमता का मतलब होता है यहाँ पर उपजाऊ क्षमता, एक खेत में कितना अनाज उग रहा है ये उसकी उपजाऊ क्षमता पर डिपेंड करेगा, ठीक है। कीट प्रबंधन, कीटों को नियंत्रित करने के लिए प्राकृतिक उपायों का उपयोग, जैसे कि परजीवी कीड़ों का उपयोग या बायो कीटनाशक, ठीक है, ये यहाँ पर दिया गया है। कुछ और बेसिक बातें बताई गई हैं ऑर्गेनिक फार्मिंग के बारे में, यह आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं बच्चों, ठीक है। मुझे यहाँ पर ना नारियल अन्ना की याद आ रही है, यह आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं बच्चों। मैं आज खाना खाया और यहाँ पर खाना खाते वक्त मुझे तीखा लग गया है कि नहीं। <laughs> अभी मेरे इंस्टाग्राम रील पे नारियल अन्ना के रील्स आ रहे थे। <laughs> चलिए सेम यही क्वेश्चन इंग्लिश मीडियम में आपका कुछ इस प्रकार से रहेगा कि organic farming is an agricultural method, explain. तो एक्सप्लेन आपको इस तरह से कर देना है बच्चों, ठीक है नारियल अन्ना। चलिए आगे चलते हैं, ठीक है, एकदम ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखिए, चौथा प्रश्न यहाँ पर हमसे क्या पूछ रहा है कि बर्फ के ठंडे पानी से भरे गिलास की बाहरी सतह पर पानी की बूंदें हमें क्यों दिखाई देती है। एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर आपके पास एक गिलास ठंडा पानी है, ठीक है, और वो ठंडा पानी जो एक गिलास आपने लिया है तो आप देखेंगे कि गिलास की बाहरी जो सतह है वहाँ पर आपको छोटी-छोटी बूंदें आपको दिखाई देंगी, पानी की बूंदें, ठीक है। तो ये छोटी-छोटी बूंदें गिलास के बाहर कहाँ से आ जाती है उसके बारे में बताना है। तो बेसिकली आप ऐसे समझिए, हवा जो हम सांस के थ्रू अंदर ले रहे हैं अपने शरीर में ऑक्सीजन, तो उसमें भी पानी की बूंदें रहती हैं, ठीक है, यानी कि नमी की मात्रा रहती है। क्लियर है बच्चों? तो वहाँ पर जब हम ठंडा पानी उसमें रखते हैं ना तो वो सारा नमी अपनी ओर खींच लेता है, जिसको हम संघनन की यहाँ पर संघनन की प्रक्रिया कहते हैं। अब देखिए यहाँ पर जो लिखा हुआ है उसको समझ लीजिए कि ठंडे पानी से भरे गिलास की बाहरी सतह पर पानी की बूंदें संघनन के कारण दिखाई देती हैं। जब हवा की नमी गिलास की ठंडी सतह से टकराती है तो वह बूंदों में बदल जाती है। ठीक है, क्लियर है बच्चों, समझ में आ गया? चलिए आगे चलते हैं। सेम यही क्वेश्चन आपका इंग्लिश मीडियम में कुछ इस तरह से रहेगा, ये आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं कि why do we see water droplets on the outer surface of a glass filled with ice cold water. ठीक है, तो यहाँ पर आप आंसर देख सकते हैं, water droplets appear on the outer surface of a glass filled with cold water due to, यहाँ पर Condensation when the moisture in the air hits the cold surface of the glass it turn into droplets. ठीक है बच्चों, चलिए आशा करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पांचवा क्वेश्चन देखिए कि सूखी किशमिश को कुछ समय के लिए शुद्ध पानी में छोड़ दिया जाता है और बाद में उन्हें चीनी के विलयन में स्थानांतरित कर दिया जाता है। ठीक है, तो इसमें हमें क्या-क्या चेंजेस देखने को मिलते हैं वो आपको बताना है बच्चों। तो देखिए बच्चों, जब हम ये चीज़ें करते हैं कि भैया जो पहले सूखी किशमिश होती है, आपने भी ये चीज़ किया होगा कि जो सूखा किशमिश होता है उसको हम लोग क्या करते हैं कि पानी में ऐसे ही छोड़ देते हैं। ठीक है, पानी में छोड़ दिया हमने सूखी किशमिश को, मैंने तो किया है। अब रात भर के लिए जब छोड़ दिया और सुबह जब उसको देखते हैं या कुछ समय बाद जब हम देखते हैं तो वो फूल जाता है हमारा। ठीक है, कुछ समय बाद वो क्या होता है, वो फूल जाता है। और वापस से जब उसको हम चीनी के विलयन में यानी चीनी के घोल में स्थानांतरित कर दिया जाता है तब क्या होता है, तो उसके बारे में बताया गया है कि सबसे पहले किशमिश के अंदर पानी जाने से यह फूल जाता है, यह एंडो जो कि स्मोसिस के कारण होता है और फिर चीनी के घोल में डालने पर एक्सोस्मोसिस के कारण सिकुड़ जाता है। ठीक है, तो ये हमें चेंजेस देखने को मिलते हैं। आशा करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा। सेम यही क्वेश्चन आपका इंग्लिश मीडियम में इस तरह से रहेगा, ये आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं और आंसर आपको इस प्रकार से लिखना है बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, छठा क्वेश्चन। मैं कहूँगा ये जो क्वेश्चन है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पेपर में आने की संभावना बहुत ज़्यादा है बच्चों, कि मिश्रण तथा यौगिक में अंतर स्पष्ट कीजिए। Explain the difference between mixture and compound. ठीक है, तो देखिए मिश्रण की अगर बात करें तो तत्व या यौगिक केवल मिश्रण बनाने के लिए मिलते हैं। जो तत्व होते हैं या यौगिक होते हैं वो केवल मिश्रण बनाने के लिए मिलते हैं, जबकि यौगिक की बात करें तो इसमें दो या अधिक पदार्थ क्रिया करके नए पदार्थ का निर्माण करते हैं बच्चों। अगला, कोई नया पदार्थ नहीं बनता है मिश्रण के अंदर। जब हम कोई चीज़ मिक्स करते हैं इस तरह से, कोई मिक्सचर हमारे सामने आता है तो कोई नया पदार्थ नहीं बनता है, संगठन परिवर्तनीय होता है इसके अंदर। ठीक है, लेकिन इसके अंदर आपका नया पदार्थ हमें देखने को मिलता है। इसी तरह से कुछ यहाँ पर आप देख सकते हैं डिफरेंसेस। मैंने सैंपल पेपर की वीडियो में भी इस चीज़ को एक्सप्लेन कर रखा है। ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है बच्चों, बिल्कुल भी हल्के में मत लीजिएगा। और अगर मिश्रण के एक एग्जाम्पल की बात करें तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं लोहा तथा गंधक का मिश्रण। ठीक है, और यौगिक की बात करें तो गंधक तथा लोहा आपस में क्रिया करके आयरन सल्फाइड बनाते हैं। ठीक है, तो इस तरह से आप लिख सकते हैं, इंग्लिश मीडियम में भी इसी तरह से रहेगा। ठीक है बच्चों, सातवां क्वेश्चन देखिए बच्चों, यहाँ पर क्या पूछ रहा है हमसे कि आप कैसे पुष्टि करेंगे कि आपको दिया गया रंगहीन तरल शुद्ध पानी है। ठीक है, आप कैसे इस चीज़ को यहाँ पर पुष्टि करेंगे एक तरह से। ठीक है, तो आप इसकी शुद्धता की पुष्टि कर सकते हैं इसका उबालने का बिंदु माप माप कर 100 डिग्री या इसकी चाल चालकता की जांच कर सकते हैं। शुद्धता पानी विद्युत का खराब चालक है, ठीक है। तो इस तरह से आप यहाँ माप सकते हैं। सेम यही क्वेश्चन इंग्लिश मीडियम में इस तरह से रहेगा एंड आंसर आपको इस प्रकार से लिखना है बच्चों, ठीक है। तो टोटल सात क्वेश्चंस मैंने आपसे डिस्कस किए जो बिल्कुल लिमिटेड क्वेश्चंस थे, ठीक है। अब यहाँ पर मैं आपको जो पीडीएफ वगैरह फ्री में देने वाला हूँ उसके बारे में समझिए। जो हमारा टेलीग्राम ग्रुप है या टेलीग्राम चैनल कह लीजिए, लर्निंग किंग नाइन्थ करके, वहाँ पर मैं आपको यहाँ पर जो भी हमने अभी तक आ, किया है क्वेश्चंस को, ठीक है, हम मैंने मेनली सपोर्ट मटेरियल से लिए हैं क्वेश्चंस जो मुझे इंपॉर्टेंट लगे हैं, ठीक है।
तो बच्चों।
तो जो आपका सपोर्ट मटेरियल है हिंदी मीडियम में और इंग्लिश मीडियम में, दोनों ही मीडियम में जो लेटेस्ट वाला सपोर्ट मटेरियल है चौबीस पच्चीस का, उसका पीडीएफ मैं वहाँ पर ट्रांसफ़र कर दूंगा और भी मतलब वहाँ पर सेंड कर दूंगा, और भी मुझे कुछ लगेगा इंपॉर्टेंट पीडीएफ तो वहाँ पर मैं आपको भेज दूंगा। तो अभी तक आप ज्वाइन नहीं हुए तो वहाँ हो जाइए। ज्वाइन वगैरह होने में कोई दिक्कत आ रही हो तो आप मेरे इंस्टाग्राम पर आ सकते हैं, वहाँ पर मैं आपको समझा दूंगा कि कैसे ज्वाइन हुआ जाता है। वैसे तो बिल्कुल सिंपल सा प्रोसेस है, वहाँ पर जाइए, सर्च कीजिए लर्निंग किंग नाइन्थ और आपको हमारा टेलीग्राम चैनल देखने को मिल जाएगा, ठीक है। इस वीडियो के लिए इतना ही, और कल के एग्जाम के लिए आप सभी बच्चों को ऑल the best. कल का आपका साइंस का एग्जाम बहुत अच्छे से जाएगा, डरना बिल्कुल भी नहीं है, जितना आपको आता है अच्छे से करके आना है, ठीक है बच्चों। इस वीडियो के लिए इतना ही, मिलता हूं आपसे अगली और एक्साइटिंग वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहिए, खुश रखिए सभी को, और वीडियो लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिएगा, अपने सभी दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। जितना ज़्यादा आप शेयर करेंगे उतने ज़्यादा रीच हमारी बढ़ेगी और हमारा फैमिली और भी बड़ा होता जाएगा, ठीक है। इस वीडियो के लिए इतना ही, मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।